हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि भिन्न का जोड़ कैसे किया जाता है, वो भी बेसिक से। अगर आप लोगों को भिन्न का जोड़ करने नहीं आता है तो इस वीडियो को सिर्फ अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि वीडियो को अंत तक देखने के बाद ही आप आसान तरीका से भिन्न का जोड़ कर सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले पहले नंबर एग्जाम्पल को सॉल्व करते हैं। इसमें दिया है कि एक बटा में पाँच प्लस एक बटा में पाँच, ठीक है। तो आपको यह ध्यान देना है इसमें कि यहाँ पर भी पाँच है और यहाँ पर भी पाँच है, तो इसका आधार क्या है, तो इसका आधार सेम है। तो जो पाँच और पाँच का एलसीएम निकालिएगा तो क्या होगा, पाँच होगा, इसलिए कि इसका आधार क्या है, तो सेम है। तो हम इसका एलसीएम क्या लिख देंगे, तो पाँच लिख देंगे। तो हम क्या लिख देंगे, तो पाँच लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए जब पाँच में इस पाँच से भाग कीजिएगा तो ये पाँच कितना बार में कटेगा, तो एक बार में कटेगा। तो एक बार में कटेगा तो एक में जब एक से गुणा कीजिएगा तो यहाँ पर क्या आएगा, तो एक आएगा, ठीक है। बीच में आपको प्लस दे देना है। अब देखिए इस पाँच में जब इस पाँच से भाग कीजिएगा तो ये पाँच इस पाँच से कितना बार में कटेगा, तो एक बार में कटेगा। तो एक बार में कटेगा तो एक में और इस एक से क्या कर देना है, तो गुणा कर देना है। तो एक एकम एक हो जाएगा, ठीक है। जब एक और एक जोड़िएगा तो ये दो होगा, और बटे में क्या है, तो बटे में पाँच है, तो पाँच आपको लिख देना है। तो इसका फाइनल राइट आंसर कितना आ जाएगा, तो दो बटे में पाँच इसका राइट आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दूसरा नंबर एग्जाम्पल है, इसमें दिया है दो बटे में सात प्लस पाँच बटे में थ्री, ठीक है। तो आपको यह ध्यान देना है कि जो इसका आधार है ये अलग-अलग है, इसलिए कि यहाँ पर सात है और यहाँ पर क्या है, तो तीन है, तो इसका आधार क्या है, तो अलग-अलग है। तो हम जब सात और तीन का एलसीएम निकालेंगे तो कितना होगा, तो सात और तीन का एलसीएम नहीं निकलेगा, इसलिए नहीं निकलेगा कि ये सात अलग है और तीन क्या है, तो अलग है। जब नहीं निकलेगा तो हम सात और तीन में क्या कर देंगे, तो गुणा कर देंगे। तो सात में तीन से गुणा कीजिएगा तो कितना होगा, तो सत्रह के इक्कीस होगा, ठीक है। तो इक्कीस आपको यहाँ पर लिख देना है। अब देखिए इस 21 में आपको इस क्या करना है, सात से भाग करना है। तो जब 21 में इस सात से भाग कीजिएगा तो इक्कीस कितने बार में कटेगा, तो तीन बार में कटेगा। तो तीन में आपको क्या करना है, इस दो में गुणा करना है। तो तीन गुना का क्या हो जाएगा, तो छः हो जाएगा। बीच में क्या है, तो प्लस है, तो प्लस का आपको चिन्ह दे देना है। अब देखिए इस 21 में आपको इस तीन से क्या करना है, तो भाग लगाना है। तो 21 में जब इस तीन से भाग कीजिएगा तो 21 कितना बार में कटेगा तीन से, तो ये सात बार में कटेगा। तो सात में इस पाँच से क्या करना है, तो गुणा करना है। तो सात पाँचे क्या हो जाएगा, तो सात पाँचे पैंतीस हो जाएगा। तो पैंतीस आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है।
अब देखिए पैंतीस और छः जोड़िएगा तो कितना होगा, तो इकतालीस होगा। इकतालीस आपको लिखना है और बटे में क्या है, तो बटे में इक्कीस है, तो इक्कीस आपको लिख देना है। तो इक्कीस का राइट आंसर कितना है, तो इकतालीस बटे में इक्कीस इसका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो देखिए अब हम तीसरे नंबर एग्जाम्पल को सॉल्व करने वाले हैं। तो इसमें दिया है दस बटे में पंद्रह प्लस सात बटे में पाँच। ठीक है, तो इसको जोड़ने से पहले आपको यह ध्यान देना होगा कि पंद्रह और पाँच का एलसीएम क्या होगा। सबसे पहले पंद्रह और पाँच का क्या निकालना है, तो एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम क्या होगा पंद्रह और पाँच का, तो चलिए हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। जब पंद्रह और पाँच का जब एलसीएम निकालिएगा तो कितना होगा, तो ये पाँच से कटेगा, ठीक है, तो ये तीन हो जाएगा और ये पाँच एकम पाँच हो जाएगा। ठीक है, तो पाँच गुणे तीन गुणे एक हो जाएगा। ठीक है, तो इसका एलसीएम कितना होगा, तो पंद्रह होगा। ठीक है, कितना होगा, तो पंद्रह होगा। तो पंद्रह आपको यहाँ पर लिख देना है। क्या करना है, पंद्रह आपको यहाँ पर लिख देना है। अब देखिए क्या करना है आपको। अब पंद्रह में आप इस पंद्रह से जब भाग लगाइएगा तो पंद्रह कितने बार में कटेगा, तो एक बार में कटेगा। ठीक है, तो एक में और इस दस से क्या करना है, तो गुणा करना है, तो दस एकम दस हो जाएगा। ठीक है, तो दस आपको यहाँ पर लिख देना है। अब देखिए पंद्रह में और इस क्या करना है, पाँच से आपको भाग लगाना है। तो पंद्रह इस पाँच से कितने बार में कटेगा, तो तीन बार में कटेगा। तो तीन में और इस सात से क्या कर देना है, तो गुणा कर देना है। ठीक है, तो ये सत्रह के इक्कीस हो जाएगा, तो प्लस देना है और यहाँ पर इक्कीस आपको लिख देना है। ठीक है, अब देखिए जब दस और इक्कीस जोड़िएगा तो कितना होगा, तो इकतीस होगा। ठीक है, कितना होगा, तो इकतीस होगा। और बटे में क्या है, तो बटे में पंद्रह है, तो पंद्रह आपको लिख देना है। तो इसका राइट आंसर कितना आया, तो इकतीस बटा में पंद्रह इसका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर चौथा नंबर एग्जाम्पल है, इसमें दिया है पाँच पाँच बटे में दस प्लस तीन बटे में बीस है। तो आपको इस भिन्न का जोड़ करने के लिए सबसे पहले आपको यह ध्यान देना होगा कि दस और बीस का एलसीएम क्या होगा। ठीक है, क्या ध्यान देना होगा, दस और बीस का एलसीएम क्या होगा। ठीक है, तो ये आपको याद करके रखना है। तो चलिए हम सबसे पहले दस और बीस का एलसीएम निकालते हैं।
देखिए दस और बीस का एलसीएम जब निकालिएगा तो कितना होगा, हम यहाँ पर लिखते हैं बीस और यहाँ पर क्या लिखते हैं तो दस लिखते हैं। आप दस से कटाइए तो ये दस दूना का बीस हो जाएगा, ये दस से कम दस हो जाएगा। तो दस गुणे दो गुणे वन कीजिएगा तो कितना होगा, तो यहाँ पर बीस होगा, ठीक है। कितना होगा तो बीस होगा। तो इसका एलसीएम कितना होगा तो बीस है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे तो लिखेंगे, ठीक है, क्या करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे बीस। अब देखिए इस बीस में आपको इस दस से क्या करना है तो भाग लगाना है। तो जब बीस में आप दस से भाग लगाइएगा तो बीस कितना बार में कटेगा, तो बीस दो बार में कटेगा। तो दो में आपको इस पाँच से क्या करना है तो गुणा कर देना है। तो पाँच दूना का क्या हो जाएगा तो दस हो जाएगा। तो दस आपको यहाँ पर लिख देना है। अब देखिए बीच में आपको प्लस देना है। अब देखिए बीस में और इस बीस से क्या करना है तो भाग लगाना है। जब इस बीस में इस बीस से भाग लगाइएगा तो बीस कितना बार में कटेगा तो एक बार में कटेगा। तो एक में और इस तीन से क्या कर देना है तो गुणा कर देना है। तो तीन एकम तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दस और तीन जोड़िएगा तो तेरह होगा और बटे में क्या है तो बटे में बीस है, तो बीस आपको लिख देना है। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा तो तेरह बटे में बीस इसका फाइनली राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह फ्रेंड्स आप आसान तरीके से भिन्न का जोड़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।